आज का प्रेड़ना पाते स्वतंतरता और प्रतंतरता हर व्यक्ति को हर पाणी को स्वतंता प्रिय है किसी व्यक्ति को कैद में डाल दो तो वो अप्रिय लगती है किसी भी पक्षी को पिंजरे में डाल तो उसको अच्छा नहीं लगता है किसी भी पशु को बाड़े में डाल दो वो उसको अच्छा नहीं लगता है तो इंसान को प्रतंत्र अच्छी क्यों लगेगी तो हमें समझना पड़ेगा कि हम स्वतंत्र किसम है और प्रतंत्र किसम है देखिए प्रतंत्र तो पीछे से जो लेकर क्या है उसमें प्रतंत्र है हम जो वर्तमान का जीवन जीते हैं यह हमारा बाग्योद है उपादान पिछले जनम का है और पिछले जनम के बाव कर्म है इस जनम के अंदर वो द्रव्य कर्म मिलकर के एज इटीस हम उसका भुगतान पाते हैं तो वो अमारी परतंतरता है उसमें हमको एक नई सांस भी लेने की स्वतंता नहीं है क्योंकि वो तायूश्य के अदीन है अब स्वतंतरता किसमें है जिसमें स्वतंतरता है उसमें समय लगाना चाहिए क्योंकि स्वतंतरता से ही प्रगति होगी प्रतंतरता तो एक बंदन है प्रतंतरता एक मजबूरी होगी तो उसमें हमको क्या लाब होने का है तो स्वतंतरता है वो हमारी चेतना में है क्योंकि चेतना पर प्रतंतरता के जो गुण है वो गुण लागू नहीं होते यानि वो नियम लागू नहीं होते है तो स्वतंतरता चेतना से होने के कारण चेतना के साथ अन्मयाकार होना चेतना की बात करना चेतना की गुणों की बजना करना और चेतना से संपर्क रखना स्वतनतरता है वह स्वतनतरता का एक सिस्टम है उसका नाम है द्रस्टी विज्ञान आप द्रस्टी विज्ञान को पैचान लीजिए वो रियल पुर्शार्थ है उसमें कोई पुन्य का बंद नहीं यानि सीधा आपका तार चेतना से जुड़ता है और चेतना तो प्योर जो मुक्ति वाली चेतना है तो सीधा उससे जुड़ता है आपको पुन्य के भोग के लिए और गतिय नहीं करनी पड़ेगी तो अर्थ ये है आप 24 आवर्स पृतिती रखो कि मैं शुत आत्मा हूँ उसकी जागरती जैसे की दिये की लो होती है उस लो को बनाए रखो जब आपकी जागरती रहेगी तो अनुपब बढ़ता जाएगा और 100% स्वतंत्र हो जाओगे